Hey guys, this is Kinari Singh and a warm welcome to Glitz Vision USA. So, Tariq Mehta का उल्टा चश्मा, ये शो सबका चहीता है, but unfortunately, बहुत कुछ सही नहीं चल रहा है इस शो के साथ. सबसे पहले, the fact that Disha Vakani, जो की दयावेन का कारक्टर निभाती थी, वो 2017 से इस शो में वीवर्स को नहीं देख रही है, reasons उनके personal है, उसके बाद शो से जो सोडी का चारेक्टर पोट्रे करते थे, उन्होंने शो को क्विट किया, जो अंजली का का चारेक्टर पोट्रे कर रही थी, उन्होंने शो को क्विट किया, and अब there are strong rumors कि Tariq Mehta का जो का चारेक्टर प्ले कर रहे है, शैलेश, वो भी इस शो को बहुत जल जो है, अलविदा कह सकते है, अब इतनी सारी uncertainty शो के साथ हो रही है, but there is definitely a ray of positive hope, क्योंकि असित कुमार मोधी, जो की इस शो के producer है, उन्होंने recently confirm किया, कि ये साल दया बेन की वापसी होगी, अब असित ने कहा कि ऐसा नहीं था कि वो इस कारेक्टर को कभी वापस नहीं लाना चाहते थे, but बहुत कुछ चल रहा था इस शो के साथ, फिर covid आ गया, that's the reason उन्हें एक सही मौका नहीं मिल रहा था, दया बेन की कारेक्टर की वापसी का, बड़ इस साल जबी भी उन्हें लगेगा कि सही ट्रैक चल रहा है या सही समय है, वो दया बेन की कैरेक्टर को इंटर्यूस करेंगे, असित ने ये भी कहा कि वेदर दिशा बकानी विल बी अगेन जॉइनिंग अस दया बेन या कोई दूसरी आक्टर उन्हें रेप्लेस करेंगी, इस पे वो अभी कुछ नहीं कह सकते, बड़ साथी साथ उन्हों ने ये भी कहा कि दिशा और उनके बीच में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, वो अच्छी से समझते हैं कि दिशा अगर अक्टर है, तो साथी साथ वो अब एक मा है, वो एक वाइफ है, अगर वो अपनी परस्टनल रिस्पोंसिबिलिटीज के वज़े से शो जॉइन नहीं कर सकती है, तो वो पूरी तरह इस बात को समझते हैं, there is also one thing कि में भी हो सकता है कि मेकर्स का ये डिशिन की दया बीन की कैटर को वापस लाने का, वो इसलिए भी हो सकता है कि बहुत सारे जो आक्टर्स हैं, वो बिस शो को क्विट औरड़ी कर चुके हैं, और कई आक्टर्स सोच रहे हैं शो को क्विट करने का, तो डेफिनिटली अगर दया बेन की कैटर की वापसी होगी, जेथ हलाल और दया बेन की जो ऑन-screen chemistry है, जो लोगों को काफी जादा पसंद आती है, तो अगर ये एक बर वापस से हुआ, डेफिनली शो की जो टियार पी है वो वापस बूस्ट होगी, Hi guys, this is Aashisink and you're watching me on Glyphsvision USA. Like, subscribe and love.